आज औरतों के ऊपर जो बहुत बड़े पैमाने पे हिंसाचार बढ़ रहा है, उसका निषेध करने के लिए, उसके खिलाफ आवाज उठाने के लिए हम यहाँ पर आज मौजूद हैं। उन्नाव में और कठुआ में जो हिंसा की घटनाएं घटी, ये बहुत ही शर्म की बात है कि आज मुल्क के अंदर औरतों के ऊपर जो हिंसाचार हो रहा है, उसको लेकर एक जातीयवादी, एक धर्मांध कम्युनल रंग देने का कोशिश किया जा रहा है। इतने हद तक कि एक मुसलमान लड़की के ऊपर बलात्कार हुआ तो हिंदू सब जो वकील है, हिंदू जनता है, उसका समर्थन करने के लिए कुछ गुंडे आगे आ रहे हैं। ये बहुत ही निंदनीय बात है, ये हम कतई सहन नहीं करेंगे। हिंसाचार की जो बात है वो कोई भी मजहब का हो, कोई भी जात का हो, वो गुनहगार है और उसको शिक्षा, उसको सजा होनी चाहिए। क्या हो रहा है? ये Bjp के एमएलए है इसके अंदर जो आरोपी है, उसको समर्थन दे रहे। ये मीडिया वालों ने उन्नाव की बात बाहर लाई, नहीं तो वो बेचारी बच्ची को कभी भी कोई भी न्याय नहीं मिलता। ऐसे हजारों, ऐसे बहुत सारे ऐसे घटनाएं घट रही है हमारे मुल्क में जहाँ पे न्याय नहीं मिल रहा। आप देखो उत्तर प्रदेश में जो एनकाउंटर के बात हो रही है, ये yogi सरकार आने के बाद 1000 से ज्यादा एनकाउंटर की मौतें की गई हैं। एनकाउंटर से लोगों को गोली मारी गई है और उनकी आवाज़ कहीं पे भी नहीं उठ रही है। वो विशिष्ट धर्म के हैं, वो विशिष्ट जात के हैं, इसलिए उनको मुल्क में आज़ादी से जीने का हक उनका छीना जा रहा है। ये मनुस्मृति वाले आज जो बैठे हैं सत्ता में, ये Bjp और आरएसएस के लोग, ये हमारे मुल्क का चरित्र ये बदलना चाहते हैं। इतने हद तक वो पहुंच गए कि अगर मुसलमान होगा, अगर दलित होगा, अगर पिछड़ी जाति का होगा तो उसे न्याय नहीं मिलेगा। न कोर्ट देगी न्याय, न पुलिस देगी न्याय, न सरकार देगी न्याय। और उनके जो गुंडे बैठे हैं, उन गुंडों को ये संरक्षण देने की बात कर रहे हैं। कोई कानूनी व्यवस्था हमारे देश में आज इन्होंने रखी नहीं है। इसके लिए आम जनता, वो कोई भी मजहब का हो, कोई भी जात का हो, आगे आने की जरूरत है। इस देश का जो चरित्र है, धर्मनिरपेक्ष चरित्र, पुरोगामी चरित्र, जनवादी चरित्र, इसको आज बचाने की जरूरत है। ये समझ रहे हैं वो इस देश के राजे हैं, हुकुमशाह है, उनको क्या 31% वोट मिल गए, 70% लोगों ने ये Bjp RSS के खिलाफ वोट दिया है। वो ऐसा ना समझे कि मुल्क की सारी जनता ने उनको वोट दिया है। 31% वोट से वो जीत कर आए हैं और वो अब समझते हैं देश में जो चाहे वो कर सकते हैं। इनके खिलाफ हमें जमकर आवाज उठानी पड़ेगी। सिर्फ यहाँ पर नहीं, पूरे मुल्क के अंदर आज लोग आवाज उठा रहे हैं, अपना निषेध, अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। युवा पीढ़ी को आगे आना होगा, युवा पीढ़ी को बताना होगा, क्योंकि सबसे ज्यादा आज सहन युवा पीढ़ी कर रही है। ये JNU के अंदर जो सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है, जो लैंगिक अत्याचार हुआ है लड़कियों के साथ, क्यों अतुल जौहरी अरेस्ट होकर उसी समय 2 मिनट के अंदर उसको बेल हो जाता है? क्यों होता है? अरे निर्दोष लोग कितने सालों तक जेलों में सड़ रहे हैं, उनको बेल नहीं हो पाता है। और ये जो आरोपी है, जो हिंसाचारी है, जो बेइज्जत कर रहा है लड़कियों को अपने यूनिवर्सिटी के अंदर, उसको समर्थन मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि वो RSS का नुमाइंदा है, क्योंकि वो Bjp का समर्थक है। और वो समर्थक है तो लड़कियों के साथ छेड़छाड़ करने का उनको क्या लाइसेंस मिल गया? ये जो चल रहा है, इसके खिलाफ आवाज उठानी पड़ेगी। हम सिर्फ जो उन्नाव में हो रहा है, जो कश्मीर में हो रहा है, उन्हीं के साथ नहीं, जो उनके साथ तो है ही है, लेकिन JNU के अंदर जो लड़कियों के साथ छेड़छाड़ हो रही है, उस संघर्षों के भी साथ हम जमकर साथ में लड़ेंगे। और ये अतुल जौहरी को सजा होनी ही पड़ेगी, देनी ही पड़ेगी, उसको सस्पेंड करना ही पड़ेगा। ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जुमला बोलने वाली, ये तो शर्मानी चाहिए अमित शाह को और narendra modi को। देश को झूठे वायदे किए, जुमलाबाजी की सरकार, पहले कहा काला पैसा का जुमला, बेटी बचाओ का जुमला, बेटी पढ़ाओ का जुमला, ये जुमलों की सरकार ज्यादा दिन टिकेगी नहीं भारत के अंदर। ये बंदोबस्त हम सबको मिलकर करना है, ये हम जरूर करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ हमारी ये जंग, ये जायज जंग, देश को बचाने की जंग, देश का चरित्र बचाने का जो जंग है, हिंदू मुसलमान दलित ईसाई सब साथ मिलकर लड़ेंगे और जीतेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मेरी बात खत्म करती हूँ। इनकलाब जिंदाबाद।